अब बात करेंगे दुनिया की, खास तोर पर इसराइल, इसराइल, गाजा और दक्षिन लेबनान के अलावा बीरू तक लगातार हमले कर रहा है, इसराइल के हमले के जवाब में हिजबुला ने ड्रोन से मिसाइल दागी, लेकिन युद में इसराइल को बड़ा जटका नेट के तीन देशों ने दिया, तुर्की के प्रेसिडेंट एर्दवान के दाओं से इसराइल बहुत बड़ी मुश्किल में घिरता जा रहा है, देखिए I have a message for the tyrants of Tehran. If you strike us, we will strike you. There is no place in Iran that the long arm of Israel cannot reach, and that's true of the entire Middle East. And some other Western readers are now calling for an arms embargo against Israel. Shame on them. अकेला इसराइल साथ फ्रंट पर बरावर की मार चल रही है, लेकिन नेतन्याहू को जिन देशों से युद्ध में साथ की उमीद थी, वो भी एक-एक कर रुक बदलते जा रहे हैं. नेतन्याहू का ये गुस्सा, ये जुन्जलाहट यूं ही नहीं. फ्रांस ने इसराइल को हत्यार सप्लाई तक ठप कर दी है, युद्ध में साथ देने की बात तो दूर है, जिसके बाद नेतन्याहू फ्रांस पर फट पड़े है. ये प्रेज़न मकरॉन और ये जिसके बात रहे हैं, ये जुन्स आफ़े हैं. का साथ देने की ताकत फिलहाल उसमें नहीं ब्रिटिश पीम कीड स्टार्मन ने इसराइल से सैयम की अपील की है साथ ही ये भी क्लियर किया कि ब्रिटेन को गाजा अयुद से नुकसान हुआ है यानि नेटों के तीन ताकतवर देश इसराइल से दूरी बनाते दिख रहे हैं जो इरान इसराइल युद्ध से दूरी बनाने की दुहाई दे रहा है नेटों फोर्सिस के 32 देशों में ये तीन देश ऐसे हैं जिनकी सैनने शमता सिर्फ अमेरिका से कमा की जा सकती है इन जैसे कैई और देश हैं जो इसराइल के लिए अपना नुकसान नहीं जेलने का ब इसराइल के हमले तेज होते जा रहें हैं घाजा में भी और लिबनान में भी इसबुल्ला दो मिसाइले मारता है बदले में इसराइल 200 धमाके कर रहा है मार कितनी तगडी है कितनी विद्वनसक है कितनी जोरदार ये बस बेरूत के दृश शे बता रहे हैं लड़ाई लम उखरता जा रहा है सारा जोड लगा कर भी लडाका ग्रूप इसराइल के आगे टिक नहीं पा रहा तस्वीर पांच अक्तूबर की राथ हुए हमले की है बेरूत हवाय एड़े के करीब गॉल्डन पलाजा पर बं परसा है जमीन फार दमाके के बाद यहां भीशन आग लगी आग की लप्टे आसमान चूने लगी बं विस्पोर्ट ने इतनी चिंगारी उगली कि बगल का गैस स्टेशन भी जद में आ गया इसराइल ने इस इलाके में कुलाड दमाके किये राद भर हमला होता रहा जिसमें हिजबुल्ला को भारी नुकसान हुआ 6 अक्तूबर की सुबा इससे भी भ्यानक द्रिश्य बेरूत में दिखाई देने लगे एक धमाका बारूत से पढ़ गया बेरूत धुए के गुबार से आसमान धग गया जब धुआ छटा तो द्रिश्य दिल दहलाने वाला था मटिया मेट हो चुकी थी बहुमंजिला इमारत खंडर में जिंदगी तलाश रहे थे लोग इसराईल ने रात और दिन का फर्क मिठा कर अब हिजबुल्ला को तबह करना शुरू कर दिया है सबसे भीशन हमले दक्षिन लिबनान में हो रहे हैं जहां हिजबुल्ला का तनल नेटवर्क है नेतनियाहू साफ बता चुके हैं कि हिजबुल्ला के निस्तनाबूत किये बगएर ये युद्द नहीं रुकेगा लेकिन हिजबुल्ला भी हार मानने को तयार नहीं इरान ने नए हिजबुल्ला चीफ का नाम भी फाइनल कर लिया है बताया जा रहा है कि नया हिजबुल्ला चीफ खामनेई का खासम खास होगा हिजबुल्ला के नई चीफ का नाम इबराहीम अमीन अलसयत बताया जा रहा है इबराहीम ने 1985 में हिजबुल्ला के घोशना पत्र जिसे ओपन लेटर कहा गया उसको सार्वजनिक किया था इबराहीम अमीन 1992 और 1996 में हिजबुल्ला के लोयल्टी टू दा रेजिस्टन्स ब्लॉक के तहट लिबनान की संसत के लिए चुने गए थे साल 2001 में हिजबुल्ला की शूरा काउंसिल में चुने जाने के बाद इबराहीम हिजबुल्ला की पॉलिटिकल विंग के हेड है इबराहीम लिबनान की राजनीती में बड़ा नाम है सभी पार्टियों में उनकी खदर की जाती है लेकिन इबराहीम को हिजबुल्ला चीफ की गद्दे दिलवाने में जो सबसे एहम बात है वो ये कि उन्हें खामनेई का खास माना जाता है इबराहीम अमीन हिजबुल्ला और एरान के बीच कूटनीतिक सम्मंदों को मजबूत करने वाले लीडर बताये जाते है कई मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक इबराहीम एरान के जियाततर राजनाईकों से सीधे संपर्क में रहते है हिजबुल्ला के रणनीती तैयार करने में इबराहीम अमीन का एहम रोल रहता है लिबनान और एरान के रिष्टों की एहम कड़ी इबराहीम आयातुला खामनेई के एक करीबी बताये जाते है नए हिजबुल्ला चीफ के तौर पर जेने बराहीम अमीन का नाम सामने आया है उनका बैकग्राउंड इसराइल को डराने वाला है इबराहीम अमीन अलसयत लेबनान के बेका के हाउचल नभी गाउं के रहने वाले हैं साल 1981 में बेरूत की लेबनानी उनिवरस्टी से केमिस्ट्री में ग्रैजुएट अमीन विदेश में भी पढ़ाई कर चुके हैं इबराहीम ने 1984 में फ्रांस के स्टार्ट्सबर्ग उनिवरस्टी से मास्टर्स की डिग्री ली साल 1987 में उन्होंने ओर्लियंस उनिवरस्टी से केमिस्ट्री और फिजिक्स में पिएजडी भी की